Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास टेंथ के लिए उर्दू का सबक नंबर बीस पढ़ाऊँगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरे ही चैप्टर की 100 परसेंट तैयारी करवाऊँगी। थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। तो बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर बीस का नाम है Aavanti. तो बच्चों, ये जो चैप्टर है, एक जापानी कहानी का उर्दू में तर्जुमा किया गया है। तो ये एन की तरफ से इस बुक, आपकी टेक्स्ट बुक के अंदर इस चैप्टर को शामिल किया गया है। जिस तरह से आपने मुल्ला नसरुद्दीन के किस्से कहानियाँ सुने होंगे, ऐसा ही कैरेक्टर Aavanti का है, जो कि एक मस्खरा इंसान है। तो सबसे पहले हम चैप्टर की रीडिंग करेंगे ताकि ये चैप्टर बहुत अच्छे से आपको समझ में आ सके और एग्ज़ाम से मुतालिक आपका हर डाउट अच्छे से क्लियर हो सके। सबक का नाम है Aavanti. Aavanti एक खुश मिजाज और हंसमुख शख्स था। गरीबों का तो वो बहुत ही अजीज़ दोस्त था, इसलिए लोग उससे बड़ी मोहब्बत किया करते थे। बाज़ यानी कि कुछ लोग उससे हसद करते थे, जलते थे और उसको चिढ़ाने और नीचा दिखाने की ताक में लगे रहते थे। लेकिन Aavanti अपनी सूझबूझ से उल्टा उनको कायल कर देता था। एक बार Aavanti का मजाक उड़ाने के लिए एक आदमी ने उससे कहा, Aavanti, रात को सो रहा था तो मेरा मुंह खुला रह गया। उसी वक्त एक चूहा आया और मेरे मुंह में घुसकर मेरे पेट में चला गया। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूं? Aavanti ने फ़ौरन जवाब दिया, मेरे दोस्त, बस एक ही इलाज है, तुम एक ज़िंदा बिल्ली को पकड़कर उसे निगल जाओ। फिर एक बार Aavanti किसी दोस्त की बारात में गया। बारात वालों को बहुत अच्छा खाना खिलाया गया। Aavanti ने भी खूब डटकर खाना खाया। खाना खाते वक्त उसने देखा कि एक मेहमान मिठाइयाँ सिर्फ खा ही नहीं रहा है बल्कि जेब में भी भरता जा रहा है। Aavanti भला ऐसे मौके पर कब चूकने वाला था। वो अपनी जगह से उठा और चाय की केतली उठाकर उस मेहमान की जेब में उंडेलने लगा तो वे नाराज़ होकर बोले, ये क्या बदतमीज़ी है। चाय उंडेलते उंडेलते Aavanti ने भोलेपन से जवाब दिया, भाई मैं आपको नुकसान नहीं पहुंचा रहा हूँ। आपकी जेब ने बहुत सारी मिठाइयाँ खाई हैं, इसलिए उसे प्यास भी ज़रूर लगी होगी। मैं इसे चाय पिला रहा हूँ। फिर एक बार Aavanti के मुल्क में तीन गैर मुल्की ताजिर आए। उस मुल्क के बादशाह के दरबार में आकर उन्होंने ये ख्वाहिश ज़ाहिर की कि हमारे सवालों के जवाब दिए जाएं। वहाँ कोई उनके सवालों का जवाब न दे सका, यहाँ तक कि बादशाह भी उलझन में मुब्तला हो गया। किसी ने बादशाह को राय दी कि Aavanti को बुलाया जाए, वही इन सवालों का जवाब दे सकता है। बादशाह ने Aavanti को बुलाने की इजाज़त दे दी। हाथ में लाठी लिए अपने गधे पर सवार Aavanti दरबार में हाजिर हुआ। बादशाह ने उसे ताजिरों के सवालों का जवाब देने का हुक्म दिया। Aavanti ने कहा कि ताजिर अपने सवाल पूछे। पहले ताजिर ने सवाल किया, बताओ ज़मीन का मरकज़ यानी कि केंद्र कहाँ है?
Aavanti ने किसी ताम्मुल के बगैर लाठी से अपने गधे की तरफ इशारा करके कहा कि ठीक वहाँ जहाँ मेरे गधे का अगला दायां कदम रखा हुआ है, वही ज़मीन का मरकज़ है। Aavanti का जवाब सुनकर ताजिर बहुत हैरत में हुआ। फिर उसने पूछा कि आपको कैसे मालूम हुआ कि मरकज़ वहीं पर है, किसी दूसरी जगह पर नहीं है? फिर आप फिर Aavanti ने कहा कि अगर आप यकीन नहीं करते हैं तो जाकर ख़ुद नाप लें। मरकज़ इसी जगह से बाल बराबर भी इधर या उधर ना निकले तो मान लूँगा मेरा जवाब गलत है। Aavanti के जवाब से ताजिर लाजवाब हो गया। Aavanti ने अब दूसरे ताजिर से उसका सवाल पूछा। दूसरे ताजिर ने कहा, क्या आप बता सकते हैं कि आसमान में कितने तारे हैं? Aavanti ने फ़ौरन जवाब दिया, मेरे गधे के बदन पर जितने बाल हैं आसमान में ठीक उतने ही तारे हैं, ना एक कम ना एक ज़्यादा। आगे है, ताजिर ने पूछा, आप ये कैसे साबित कर सकते हैं? Aavanti बोला, यकीन ना आए तो गिन कर देख लो, अगर कम या ज़्यादा हो तो कहना। ताजिर बोला, भला गधे के बाल कैसे गिने जा सकते हैं? Aavanti ने कहा, तो तुम ही बताओ कि आसमान के तारे क्यों कर गिने जा सकते हैं? बेचारा ताजिर जवाब न दे सका, चुप हो गया। अब तीसरे ताजिर की बारी आई। Aavanti ने उससे भी सवाल पूछने को कहा तो तीसरे ताजिर ने अपने सर की तरफ हाथ उठाकर कहा कि अच्छा बताओ मेरे सर पर कितने बाल हैं? Aavanti ने हंसकर कहा, अगर तुम बता दो कि मेरे गधे की दुम में कितने बाल हैं तो मैं तुम्हारे सर के बालों की तादाद बता दूंगा। ये सुनकर ताजिर लाजवाब हो गया और बगले झांकने लगा। सब दरबारी Aavanti के जवाबात सुनकर हैरत में थे। बादशाह ने उसे हाजिर जवाबी और होशियारी का इनाम दिया और तीनों ताजिर अपना सा मुँह लेकर वापस चले गए। एक बार एक गरीब मज़दूर ने एक सराय वाले से मुर्गी का कबाब लेकर खाया। उस दिन उसके पास पैसे न थे, वो कीमत फ़ौरन न दे सका और दूसरे दिन देने का वादा करके चला गया। जब वो दूसरे दिन कीमत देने आया तो सराय वाले ने उससे एक हज़ार रुपये तलब किए। मज़दूर का मुंह हैरत से खुला रह गया। एक हज़ार रुपये? सराय वाले से बोला, एक मुर्गी के कबाब की कीमत एक हज़ार रुपये? क्यों नहीं, तुम खुद हिसाब लगा लो, अगर तुम मुर्गी ना खाते तो वो कितने अंडे देती, इन अंडों से कितने बच्चे निकलते और इस तरह जितने बच्चे निकलते उनकी कीमत उतनी ही होती। सराय के मालिक ने कहा। मज़दूर ने कहा, मैं इतना पैसा नहीं दूंगा। इस पर दोनों में झगड़ा होने लगा। आखिरकार वो अदालत में पहुँचे। मुसन्निफ़ ने उन्हें अगले दिन अपने वकील के साथ आने को कहा। मुंसिफ ने।
मजदूर ने Aavanti के बारे में सुन रखा था। वो Aavanti के पास गया और सारा माजरा कह सुनाया। Aavanti ने मजदूर से कहा, तुम ठीक वक्त पर अदालत में पहुँच जाना, मैं वहीं आ जाऊँगा। अगले दिन ठीक वक्त पर सराय का मालिक और मजदूर अदालत में पहुँचे। सराय के मालिक के वकील ने वही पुरानी कहानी दोहराई। अब मजदूर को अपनी हिमायत में कुछ कहना था, लेकिन उस वक्त तक Aavanti वहाँ पहुँच नहीं पाया था, जिससे मजदूर बहुत परेशान था। इतनी देर में Aavanti वहाँ आ पहुँचा। उसने देर से पहुँचने के लिए माफ़ी मांगी और कहा, आज मुझे अपने खेत में गेहूँ बोना था, इसलिए मैं उन्हें बुनवाने चला गया था। इस बात पर सब लोग हंस पड़े। मुंसिफ ने Aavanti से पूछा, क्या कहे, भुने हुए गेहूँ से भी पौधे उगते हैं? Aavanti बोला, आप ठीक कहते हैं जनाब, भुने हुए गेहूँ से पौधे नहीं उग सकते। इसी तरह भुनी हुई मुर्गी भी अंडे नहीं दे सकती। मुंसिफ को Aavanti की बात बिल्कुल ठीक मालूम हुई, इसलिए उसने फैसला सुनाया, सुनाते हुए कहा, सराय के मालिक को सिर्फ एक मुर्गी की कीमत पाने का ही इख्तियार है। तो इस तरह से Aavanti बच्चों सबको लाजवाब कर दिया करता था। अब इस चैप्टर के अल्फाज मायने हैं, एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाते हैं, तो ध्यान से सुनेंगे। ताजिर कहते हैं तिजारत करने वाले को, ताम्मल यानी कि झिझक, हसद यानी कि जलन, मुतअज्जब यानी कि हैरान होना, हिमायत साथ देना, हाजिर जवाब भी यानी किसी सवाल का फ़ौरन जवाब देना। अब जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं, सबक का ख़ुलासा, किसी भी सबक का ख़ुलासा आपसे एग्ज़ाम में ज़रूर पूछा जाएगा। तो इस सबक का ख़ुलासा आप एग्ज़ाम में किस तरीके से लिखोगे, पढ़कर सुनाती हूँ। Aavanti एक खुश मिजाज, हंसमुख और गरीब दोस्त इंसान था। गरीब भी इससे बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन कुछ लोग इसकी मकबूलियत से जलते थे और इसको नीचा दिखाने में लगे रहते थे। उसका मजाक उड़ाने के लिए एक दिन एक शख्स ने Aavanti से कहा कि मेरे सोते में मुंह खुला होने की वजह से एक चूहा मेरे मुंह में चला गया, अब बताओ मैं क्या करूं? तो Aavanti ने जवाब में कहा, तुम एक बिल्ली पकड़कर उसे निगल जाओ। एक मर्तबा Aavanti ने एक दावत में देखा कि एक मेहमान खाना ही नहीं खा रहा, बल्कि खाना अपनी जेबों में भी भर रहा है। तो Aavanti ने केतली उठाकर उस मेहमान की जेब में चाय डालनी शुरू कर दी। इस पर मेहमान नाराज़ हुए तो उसने कहा, भाई आपकी जेब ने बहुत सारी मिठाइयाँ खाई हैं, इसकी प्यास बुझाने के लिए मैं चाय डाल रहा हूँ। इसी तरह एक मर्तबा मुल्क में बादशाह के दरबार में तीन गैर मुल्की आए और उन्होंने तीन सवालों के सवाल किए, मगर दरबार में कोई भी जवाब नहीं दे पाया। बादशाह ने इस काम के लिए Aavanti को बुलाया। गैर मुल्कियों ने Aavanti उस Aavanti से पहला सवाल पूछा, बताओ ज़मीन का मरकज़ कहाँ है? Aavanti ने बग़ैर तामुल के कहा कि मेरे गधे का अगला कदम जहाँ रखा हुआ है वही ज़मीन का मरकज़ है। गैर मुल्की ने Aavanti से पूछा कि आप इतने यकीन से कैसे कह सकते हैं? Aavanti ने कहा, आप चाहें तो अपनी तसल्ली के लिए अच्छी तरह नाप तोल कर लें। गैर मुल्की लाजवाब हो गया। फिर दूसरे गैर मुल्की ने पूछा, आसमान में कितने तारे हैं? Aavanti ने कहा, मेरे गधे के जितने बाल हैं। फिर तीसरे ताजिर बोला, बताओ मेरे सर में कितने बाल हैं? Aavanti ने झट जवाब दिया, जितने मेरे गधे की दुम में बाल हैं। इस तरह Aavanti अपनी हाजिर जवारी जवाबी और ज़हानत की वजह से सबको लाजवाब कर देता था। अब बच्चों इस चैप्टर के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर हैं। तो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर पढ़कर सुनाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, सभी बच्चों को मैं एक छोटी सी बात बताना चाहती हूँ कि जिन बच्चों को स्टेशनरी के और गिफ्ट आइटम्स के ख़ास ख़ास प्रोडक्ट्स ख़रीदने का शौक़ है, जैसे कि automatic sharpner, manual sharpner, kneadable eraser, ख़ास तरह की क्लिक पेंसिल्स, डबल टिप वाले पेन और ख़ास ख़ास तरह के गिफ्ट आइटम्स, तो इन सभी चीज़ों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूँगी, आप यहाँ से जाकर ख़रीद सकते हो। बच्चों ये जो चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा ख़ास और यूनिक हैं, जो कि आम दुकानों पर नहीं मिलती हैं और अगर बाई चांस बामुश्किल मिल भी जाती हैं तो डिस्ट्रीब्यूटर इनके लिए बहुत ज़्यादा कमीशन खाते हैं और उनकी क्वालिटी इन चीज़ों की तरह भी नहीं होती है। तो आप इन सभी चीज़ों को घर बैठे आसानी से अपने लिए, अपने दोस्तों के लिए, फ्रेंडशिप डे पर देने के लिए, टीचर्स डे के लिए मंगवा सकते हो। इसके अलावा दूसरी इम्पॉर्टेंट बात छोटे बच्चों की सेफ्टी के लिए है, जैसे कि आप और आपके छोटे भाई बहन किसी भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाते हो तो आप इस बेल्ट को अपने और अपने छोटे भाई बहनों के हाथों में बांध सकते हो। ये जो बेल्ट है, इस बेल्ट से क्या होगा कि बच्चे की सेफ्टी रहेगी, वो आगे पीछे नहीं रहेगा। तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि बाहर आते जाते टाइम इस बेल्ट का यूज़ छोटे बच्चों के लिए ज़रूर किया करें। मैं अपने बेबी के लिए भी करती हूँ। तो ये जो बेल्ट है ऑफलाइन कहीं नहीं मिलती है, सिर्फ ऑनलाइन अवेलेबल है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूँगी, आप वहाँ से जाकर ख़रीद लेना। तो अब टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर पढ़ते हैं इस चैप्टर के। सवाल नंबर एक, Aavanti ने ज़मीन का मरकज़ कहाँ बताया? Aavanti ने ज़मीन का मरकज़ अपने गधे के अगले दाएँ कदम की तरफ बताया। अगला सवाल है, आसमान में कितने तारे हैं? Aavanti ने इस सवाल का क्या जवाब दिया? तो जवाब दिया था Aavanti ने। Aavanti ने कहा, मेरे गधे के जिस्म पर जितने बाल हैं आसमान में उतने ही तारे हैं। अगला सवाल है, सराय वाले और मज़दूर में क्या झगड़ा था? तो सराय वाला मज़दूर, सराय वाला मज़दूर से यहाँ पर लिखना से, ठीक। सराय वाला मज़दूर से एक कबाब के एक हज़ार रुपये वसूल करना चाहता था। इसी बात पर दोनों में झगड़ा हो गया था। अगला सवाल, Aavanti ने सराय वाले और मज़दूर के झगड़े को हल करने के लिए क्या दलील दी? Aavanti ने ये दलील दी कि जिस तरह भुने हुए गेहूँ नहीं पैदा हो सकते, उसी तरह भुनी हुई मुर्गी भी अंडे नहीं दे सकती है। अगला सवाल है, मुहावरे हैं। नीचा दिखाना, वो मुझे नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ता। मुंह लटकना, तुम क्यों मुंह लटकाए बैठे हो। नेक्स्ट है बगले झांकना, तुमने चोरी की है इसलिए बगले झांक रहे हो। नेक्स्ट है फिल अप्स, तुम एक जिंदा बिल्ली को पकड़कर उसे निगल जाओ। अगर आप यकीन नहीं करते तो जाकर खुद नाप लें। बादशाह फिर उलझन में मुब्तला हो गया। मुसनिफ को, मुंसिफ को, यहाँ पर मुंसिफ आएगा, मुंसिफ को Aavanti की बात बिल्कुल ठीक मालूम हुई।